कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष कुलदीप राठौर ने अपने कार्यकाल के तीन वर्ष पूरे कर लिए हैं। इस अवसर पर उनके कार्यकाल की उपलब्धियों का जिक्र करते हुए ऊना में कांग्रेस के प्रदेश प्रवक्ता विजय डोगरा ने पत्रकार वार्ता कर अपने विचार रखे। विजय डोगरा ने कुलदीप राठौर के कार्यकाल में तीन विधानसभा और एक लोकसभा के उपचुनाव में कांग्रेस पार्टी की जीत को बड़ी उपलब्धि करार दिया। उन्होंने आगामी विधानसभा चुनाव प्रदेश के नेताओं के सामूहिक नेतृत्व में लड़ने का दावा भी किया। हालाँकि कांग्रेस का हिमाचल प्रदेश में मुख्यमंत्री पद का चेहरा होने के सवाल पर विजय डोगरा ने इसके लिए कई नेताओं के सक्षम होने का दावा भी किया, लेकिन किसी एक व्यक्ति के नाम से वे बचते दिखाई दिए। छह बार मुख्यमंत्री रहे वीरभद्र सिंह के परिवार से प्रतिभा सिंह के बतौर मुख्यमंत्री पद का उम्मीदवार घोषित किए जाने की संभावना पर उन्होंने वीरभद्र सिंह का हिमाचल की सियासत में बड़ा नाम होने की बात कहकर समर्थन किया और हाईकमान द्वारा मुख्यमंत्री पद का उम्मीदवार घोषित किए जाने की बात कहकर नकारने का प्रयास किया। उन्होंने सुखविंदर सिंह सुक्खू और नेता प्रतिपक्ष मुकेश अग्निहोत्री के नाम पर भी स्पष्ट रूप से कुछ कहने से गुरेज किया। हालाँकि विजय डोगरा ने खुद के कुटलैहड़ विधानसभा से चुनाव लड़ने की खुलकर इच्छा व्यक्त जरूर की।
उनके तीन साल बहुत बेमिसाल हैं और मैं ये समझता हूँ कि उन्होंने आम कार्यकर्ता और सभी को साथ लेके, सभी बड़े नेताओं के साथ बेहतर तालमेल बना के वो आगे बढ़े हैं और उनकी सोच सबको साथ लेके, सबका साथ, सबका विकास के साथ वो आगे बढ़े और कांग्रेस की सरकार पुनः प्रदेश में वापसी करे, वो उनका एक मूल मंत्र है और उसी को लेके वो आगे चल रहे हैं। मिशन बीस सौ बाईस जो उनका एक मुख्य मिशन है, उसको लेके वो चले हैं और उन्होंने जब से वो बने हैं तब से लेके आज दिन तक उन्होंने जिस तरह से काम किया है, मैं समझता हूँ कि वो आम जनमानस की भावना को भी सुनते हैं, हर व्यक्ति के साथ बेहतर तालमेल बना के चलते हैं, नेताओं के साथ बेहतर तालमेल बना के चलते हैं।
तो बतौर अध्यक्ष क्या क्या एक बड़ी उपलब्धि अगर हम कहें कि ये उनकी बहुत बड़ी उपलब्धि।
और जिस तरह की जिस उनकी सबसे बड़ी उपलब्धि ये है कि जो काम 19 में बीस सौ उन्नीस में उन्होंने शुरू किया था, उसका रिजल्ट बीस सौ इक्कीस में जो विधानसभा के तीन उपचुनाव और एक लोकसभा का उपचुनाव हुआ है, उसमें वो देखने को मिला है। और ये जो जुगलबंदी है, जिस तालमेल के साथ आज प्रदेश अध्यक्ष और नेता प्रतिपक्ष दोनों मिलके जो काम कर रहे हैं, वो कांग्रेस के लिए एक बहुत ही बड़ी बात है। और दोनों ही जुझारू हैं, अदम्य साहस रखते हैं, चाहे सदन के अंदर की बात हो, चाहे सदन के बाहर की बात हो, सड़कों पे उतर के भी जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी की विफलताओं को आज उजागर किया है, मैं समझता हूं कि इससे बेहतर जुगलबंदी कोई और नहीं हो सकती।
2022 का जो विधानसभा चुनाव होगा, क्या हम ये आशा करें कि तब तक कुलदीप राठौर जो प्रदेश अध्यक्ष रहेंगे या कुछ बदलाव हो सकता है?
बिल्कुल, वो वो इस पद पे रहेंगे और उनके अथक प्रयासों के साथ, बेहतर तालमेल के साथ कांग्रेस पुनः वापसी ही करेगी और वापसी ही नहीं करेगी, सरकार भी बनाएगी।
वीरभद्र वीरभद्र जो है,
322 किसके नेतृत्व में चुनाव लड़ेगी कांग्रेस?
है जी?
वीरभद्र का जो परिवार वीरभद्र एक बहुत एक सूझवान नेता रहे हैं और छः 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 बार के मुख्यमंत्री रहे हैं।
वो तो एक विजनरी विजनरी नेता थे हाँ।
उनका बहुत बड़ा योगदान रहा है हिमाचल की राजनीति में, हिमाचल के विकास में उनका बड़ा योगदान रहा है। अब क्योंकि उनके उनके जाने के बाद उनकी पत्नी और अभी जो मंडी की सांसद है वो मंडी का उपचुनाव जीती हैं, तो क्या ऐसे में प्रतिभा सिंह मुख्यमंत्री पद की दावेदार हो सकती हैं?
ये फैसला हाईकमान करती है और अभी आपने देखा होगा कि पाँच राज्यों के चुनाव हो रहे हैं और उस पे उस पे जो वो तो हाईकमान फैसला करेगी, विधायक दल का नेता कौन चुना जाएगा, कैसे विधायक कितने चुन के आते हैं, कितने लोग किसके साथ हैं, वो सब बातें उस समय देख।
बड़ नहीं, वो है, हो सकती है, संभावना हो सकती है। नहीं।